नमस्कार, आज हम बात करेंगे synthetic milk कैसे बनाते हैं याने नकली दूद कैसे बनाते हैं, क्या-क्या चीजे इसमें डालते हैं और ये health को किस तरह से नुकसान पहुचाता है, कौन-कौन सी तरह की बिमारिया या problems ये create करता है, इस बार में बात करेंगे, क्योंकि नकली दूद आ मिलाते क्या-क्या चीज हैं, ये चालना पहले ज़रूरी है, और फिदिया discuss करेंगे कि वो health को किस तरह से कराब करता है, ताकि आप इसको avoid कर सके, इससे बच सके, और rather मुझे तो लगता है इसमें बहुत strong legislation होना चाहिए, गौर्मेंट को इस पर action लेना चाहिए, जो लोग इस तरह की activities करते हैं, जिस तरह नकली दवाईया जो लोग बनाते हैं, वो एक कानूनी अपराद है, उस तरह नकली दूद बनाना भी कानूनी अपराद होना चाहिए, और जो लोग इसमें involved है, उनको कड़ी सजा मिलने चाहिए, क्योंकि बहुत तरह की बिमारिया करता है, आपको लिटरली जो दूद आप फाइदे के लिए पीते हैं, अपने बच्चों को पिलाते हैं, वो आपको फाइदा करने के बदले सिर्फ नुकसान ही करता है, तो सबसे पहले बात करेंगे, दूद क्या क्या चीजों से बनता है, नकली दूद और फिर उसके नुकसान पर बात करेंगे, टॉपिक पर जाएं से फेले जो लोग माने चैनल पर नए हैं, उन्हें रिक्वेस्ट करूँआ कि चैनल को सब्स्ट्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेक करें, नकली दूद बना निकले सबसे बड़ा बेस्ट होता है, वो तो पानी का होता है, पानी पानी को दूढ़ ज्यासा कलर दिया जाता है, पानी का सबसे बड़ा अड्वांटेज है कि वो कठर्लिस होता है, तो यसमें उसको क्रीमी टेक्श्यर देने के लिए और उसको रीयल दूद जैसा लिए उसमें इमलुर्सिफाइर्स डाले जाते हैं, इमलुर्सिफाइर्स तो इसा consistency उसका दिखें उसके लिए उसके लिए करता है। इसके बाद दूद में जाला जाता है starch याने की corn starch या potato starch जो दूद को एक creamy texture देता है और दूद को थोड़ा गढ़ा करता है उसमें starch डाला जाता है जो कि natural जो प्लाक्टोज वगर दूद में होता है उसके बदले होता है लेकिन नाच्रल के बदले वो कई गुना नुकसान करता है दूद में थोड़ा fat content दिखें और वो थोड़ा creamy हो और उसमें नाच्रल जो fat दूद में होता है उसके बदले वो लगबग वैसा ही दिखें इसलिए उसमें palm oil या soya bean oil डालते है ये दूद को जब पीते है synthetic milk को तो वो fat का जो feel आता है मुद में वैसा ही आपको taste है इसके ल नाच्रल शुगर है तो फाइदा नहीं करेगा नुकसान थोड़ा बहुत तो करेगा है इसके लावा इस पर protein content improvise करने के लिए natural दूद के proteins को mimic करने के लिए कुछ low grade proteins को use किया जाता है या कुछ इस तरह के proteins को whey protein को soya protein को ये सब को डाला जाता है जो कि थोड़े सस्ते होत है उसको डाल के दूद का protein लगबग वैसे दिखता है हलाकि ज्यादा तर मुझे लगता है कि वो ये सारी चीजे लोग ज्यादा वोइडी करते हो अपने आतों ज्यादा तर यूजिया वगड़ डाल के मेला माइन वगड़ डाल के वैसे दूद बना देते हैं पर high quality proteins तो I don जाते हैं ताकि वो दूद जैसा दिखें दूद जैसा टेस्ट करें white रहे और white दूद जैसा दिखें इसलिए उसमें artificial whiteness डाले जाते हैं दूद जैसा गाड़ा और ठीक हो जाए इसलिए उसमें guar gum और इस तरह के thickness डाले जाते हैं ताकि वो थोड़ा गाड़ा हो जाए ठी इसके लावा उसका natural consistency जैसा दिखे इसलिए कुछ acid और alkali जैसे compound भी उसमें डाले जाते हैं जोकि definitely रुकसान रहेक है और कुछ लोग, I don't think इंडिया में ऐसा करते होंगे, पर वो minerals और vitamins जो natural दूद में रहते हैं, लगभोगो वैसा ही रहे consistency इसलिए, थोड़ा minerals और vitamins भी डाल सब्सक्राइब कर देते हैं, तो अपने हां तो I don't think यह सब भी कोई अच्छी चीज उसमें डालते होंगे, पर हां, कुछ जगा पे vitamins, minerals भी डालते हैं, ताकि वो थोड़ा सा nutritious लगे लोगों को, और natural दूद जैसा थोड़ा और ज्यादा लोगों को differentiate करना मुश्किल पड़ सब के लिएम लेते हैं, वो आपको नहीं मिलेगा, तो deficiency rate होगी, उसके बदले आपको सारा artificial चीज मिल रहा है, जो की नुकसान दाएक है, इसके लावा synthetic milk को ज्यादा मात्रा में, पीने से लोगों का पेट खराब हो सकता है, बच्चों को पेट दर दर हो सकता है, उल्टी द सब लोग डालते हैं, यूरिया डालते हैं, तो यह सब चीजे तो अलग अलग जगा पर जाकर जमा होंगी और नुकसान ही करेंगी, artificial दूद में जो synthetic चीजे डालते हैं, वो कई बाद allergic reactions भी करते हैं, तो यह भी नुकसान दायक है, इसके अलावा जानवरों से ज्यादा लगाए जाते हैं, यह जब इस तरह का दूद जो लोग पीते हैं, उसमें भी कुछ hormonal issues आ जाते हैं, तो पीने वाले को भी कुछ hormonal problems develop हो सकती हैं, लंबे से वह तक इस तरह का दूद पीने से liver, kidney, heart damage हो सकता है, लोग को cancer हो सकता है, लोग के वित्ति हो सकते हैं, I don't know आज क कितने लोगों को इस तरह का दूद बनाने वाले लोग मार रहे हैं, I think natural बीमारियों के बदले यह दूद इस तरह का बनाने वाले लोग, जाधा लोग को आज मार रहे होंगे, आच्छल में इस पर कोई government data available नहीं है, कोई testing या, वो भी नहीं होता, लेकिन इस तरह के लोग, I think इसको criminal offense मानना चाहिए और इसको definitely jail में डालना चाहिए, इस तरह का activities करने वाले लोगों को, जिस तरह से नकली दवाया बनाने वाले, गलत treatment करने वाले, यह सारे ही criminal offenses offenses है, उसी तरह से नकली दूद को भी पेचना या बनाना एक criminal offense होना चाहिए, जिसमें जितने maximum possible हो सजा मिलने चे कि मुझे ऐसा लगता है, कि सबसे बुरा चीज तो ही है, छोटे-चोटे बच्चे को b Bulgar पालते हैं, हमारे चोटे-चोटे बच्चे जब यह दूद पीधे थे हैं, तो हम इस उम TP के साथ ञें को ई दूद देते हैं, कि उनका कुछ फायदा होगा लेकिन अगरू, तो उसके बदले ऐसा दूद्ध पी रहे हैं, किसी बच्चे को cancer हो जाता है, इसकी वज़े से कोई बच्चा मर जाता है, कोई बच्चा का लाइफ खराब हो जाता है, लिवर किद्नी फेल हो जाता है, सबसे बूरी बात है, कि ये सारे टॉक्सिक के बाद में पता ही नहीं चलता कि ये, क्या हुआ बच्चे के साथ, जिसकी वज़े से उसका लिवर किद्नी फेल हो गया, क्या हुआ उस वेक्टी के साथ, जिसकी वज़े से उसकी मिलती हो गई, ये पता ही नहीं चलेगा, और कार यह सारे चीजों के बाद में कोई स्टडीज नहीं है इसलिए exactly क्या-क्या साइट करते हैं वह प्रेट करना थोड़ा मुश्किल है लेकिन बहुत सारे तरह के साइट इफेक्स कर सकते हैं यह सारे चीजों को मिलाके आटिविशल दूद बनाया जाता है और इससे आपको नुटिशनल डेफिशेंसी होती है पेट खराब होता है टॉक्सिटी होती है एलर्जिक रियक्शन होता है हॉर्मोरल इंबालेंस होता है हेल्थ हजाज होते हैं लिवर किनी और सारे होल्गन्स होते हैं कैंसर होने का रिस्क होता है बच्चों की बघड़ जाती बच्चों की ग्रोथ नहीं पाती और उनकी हेल्ठ बगड़ जाती है अले के खरागर एंस बहुता हैं और कई सैसे और देफेक्स जो शाहिद आदिक स्पारा है बोते वहीं पो आजके टॉपिक में हमने औ के नुकसान पर मात करियों और इसको कैसे बनाते हैं उस बारे में बाद केcha क्या का चीजे डालते है उस पर मत करि Means करंड़ लोग को जो नेरिकेस का काूंग लिखल पर, इस लोग मान के तो न खूर सुनय, और फोला रहन Państwo करें झाल झाल